अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आप लोगों को बेबी के लिए फ़्रॉक और नेकर बनाना बताऊंगी। तो सबसे पहले फ़्रॉक बनाना शुरू करती हैं। फ़्रॉक के घेर को मैंने इस तरीके से कट कर लिया है और मैंने इसको टू लेयर में कट किया है क्योंकि टू लेयर में हमें बनाना है। तो सबसे पहले घेर की लंबाई मैंने ली है पाँच पाँच इंच, दोनों की लंबाई मैंने पाँच पाँच इंच ली है और ऊपर वाले घेर की चौड़ाई चौदह इंच है और नीचे वाले घेर की चौड़ाई तेईस इंच है। तो इस तरीके से मैंने घेर की कटिंग कर ली है। तो पहले इन घेर वाले कपड़े को हम साइड में रखेंगे और अब हम देख लेते हैं कि टॉप पार्ट के लिए हमें क्या-क्या कट करना है। तो ये मैंने टॉप पार्ट के लिए एक सीधी सी पट्टी कट की है, इसको मैंने टू लेयर में कट किया है और उसके साथ मैंने अस्तर के लिए कपड़ा भी सेम साइज़ से कट कर लिया है। ये बिल्कुल सीधा सा कपड़ा मैंने कट किया है, इसमें कोई भी कटिंग नहीं है। तो सबसे पहले इसकी चौड़ाई देखेंगे, ग्यारह इंच चौड़ाई इसकी है और यहाँ से लंबाई इसकी है साढ़े चार इंच, जो कि सिलाई के बाद चार इंच आएगी। तो ये हो गया हमारा टॉप पार्ट। इसमें हमें बंधन लगाना होगा, यानी कि पट्टी वाला फ्रॉक बनाना है। तो पट्टी बनाने के लिए मैंने ये कपड़ा लिया है। इसकी लंबाई है सात इंच, यानी कि सिंगल करने पे चौदह इंच है। तो ये दोनों साइड का है और इसकी चौड़ाई है तीन इंच। तो ये हो गया टॉप पार्ट का कपड़ा और इस तरीके से ये घेर का कपड़ा हो गया। तो अब सबसे पहले हमें इसकी सिलाई शुरू करनी। तो इसके लिए मैंने घेर को अलग-अलग कर लिया है। घेर को अलग करने पर इसके बाद यहाँ पर हम इस लेसेस को लगा लेंगे दोनों घेर में और ये जो बड़ा वाला घेर है इसके भी दोनों पार्ट को हम अलग-अलग रख लेंगे इस तरीके से, और इसमें भी हम दोनों घेर में अलग-अलग इस लेस को हम लगा लेंगे। तो सबसे पहले हम घेर में लेस को लगा लेंगे। तो देखिए मैंने घेर में इस लेस की सिलाई कर ली है, चारों घेर में मैंने सिलाई कर ली है, यानी कि दो छोटा वाला घेर और दो बड़ा वाला घेर। इसकी चौड़ाई पाँच इंच है और मैंने उसी के साइज़ से अस्तर भी कटिंग किया है, तो इसकी चौड़ाई भी मैंने सेम रखी है पाँच इंच, क्योंकि ये जो बड़ा वाला नीचे का घेर है ना, इसको हमें इसी अस्तर में जॉइंट करना होगा। तो यहाँ से हम हल्का हल्का चुनट बनाएंगे पूरे घेर में और इसको हम इस अस्तर के साथ सिलाई कर देंगे। उसी तरीके से दूसरे वाले घेर को भी हम दूसरे अस्तर में इस तरीके से चुनट बना करके ये दूसरे में हम इसको जॉइंट कर लेंगे। तो दोनों घेर को हम सेम तरीके से बना लेंगे। तो देखिए मैंने घेर को बना करके तैयार कर लिया है। अब बारी है ऊपर वाले घेर की। तो ये दोनों मैंने नीचे का घेर बना लिया है, तो इसके ऊपर अब हमें हमें छोटे वाले घेर को रखना होगा। इसी तरीके से चुनट बना करके इस पर हमें सिलाई करनी होगी। दोनों घेर को हम उसी तरीके से बना करके तैयार कर लेंगे। तो देखिए ये घेर मैंने बना लिया है, दोनों घेर को मैंने आगे वाला पीछे वाला दोनों घेर बना करके तैयार कर लिया है।
तो ये घेर बनाने के बाद अब इसको हम रख देंगे साइड में और उसके बाद हमें टॉप पार्ट की सिलाई शुरू करनी होगी। तो टॉप पार्ट के लिए ये मैंने कपड़ा लिया है। अब इसको सबसे पहले हमें ये जो पट्टी है इसकी हमें सिलाई करनी होगी। चाहे तो इस तरीके से सिंपल सिलाई करके इसके इसको पलट दें या चाहे तो इस पर लेस लगा सकती हैं। तो हमें तो इस पर लेस लगाना है, जो लेस मैंने घेर में यूज़ की है वही वाली लेस हमें यहाँ पर लगाना होगा। तो आपकी पसंद जो आपको अच्छा लगे वो आप लगा सकती हैं। चाहे तो सिंपल सिलाई कर सकती हैं, सिलाई करके पलट दें, चाहे तो लेस लगा लें। तो इसमें पहले लेस लगा लेंगे, फिर हम ये वाला कप, कपड़ा लेंगे, यानी कि ये फ्रंट और बैक पार्ट दोनों को हम अलग-अलग करके अस्तर के साथ हम रख लेंगे। उसके बाद हम इसकी सिलाई शुरू करेंगे। तो इस तरीके से मैंने दोनों का सेट बना लिया। इसके बाद हमें आगे वाले पार्ट में यहाँ पर लेस लगानी है। चाहे तो आप सिंपल भी छोड़ सकती हैं। यहाँ पे मैंने थोड़ा सा लेस लगाने के लिए ले लिया है और इस पट्टी की भी सिलाई मैंने कर ली है। तो इस तरीके से बनाने के बाद, लेस लगाने के बाद, पट्टी की सिलाई करने के बाद अब हमें इसमें इसको ज्वाइंट करना होगा। तो सबसे पहले हम इसमें निशान लगाएंगे। यहाँ से बीच से हम दो इंच पर रखेंगे, यानी कि दो इंच इधर दो इंच उधर, हम दोनों साइड दो दो इंच छोड़ करके निशान लगा लेंगे। तो इस तरीके से देखिए मैंने निशान लगा लिया है। ये निशान लगाने के बाद फिर हम पट्टी को इस पर इस तरीके से रख लेंगे, यानी कि निशान से मिलाते हुए इस पट्टी को हम रख रख करके इस तरीके से सेट कर लेंगे। और रखने के बाद इसके ऊपर से अस्तर को रखेंगे और इस पर हम सिलाई लगा लेंगे। और फिर इसको इस सिलाई लगाने के बाद इस तरीके से खोल करके एक और सिलाई लगाएंगे और फिर ये चारों तरफ से रफ सिलाई लगा लेंगे। तो देखिए मैंने इसकी सिलाई लगा ली है। इस तरीके से हमने एक साइड के टॉप पार्ट को ज्वाइंट कर लिया है। अब बैक वाले पार्ट को भी हमें इसमें ज्वाइंट करना होगा। तो सेम तरीके से इसकी भी सिलाई करेंगे। पहले हम सेंटर में निशान लगा लेंगे। आप चाहें तो इन निशान को एक साथ ही लगा लें तो आपको इजी रहेगा। तो इस तरीके से देखिए मैंने दो दो इंच पर निशान लगा दिया है दोनों साइड। अब इसको हम इस तरीके से रखेंगे, इस तरीके से रख लेंगे ताकि हमारा कपड़ा उल्टा सीधा ना हो, इसका हमें ध्यान रखना होगा। और फिर ये अस्तर के साथ रख करके इस पर हम सिलाई लगा लेंगे और फिर इसको हम इस तरीके से करके खोल के हम चारों तरफ रफ सिलाई लगा लेंगे। तो देखिए मैंने टॉप पार्ट की इस तरीके से सिलाई कर ली है। हमारा ये पूरा बन के तैयार है। अब इसको बनाने के बाद इसमें हमें घेर को ज्वाइंट करना होगा। तो सबसे पहले फिर से हम इसको खोल के रखेंगे और अब हम घेर को लेंगे। तो एक साइड हम इस, इस घेर को रखेंगे, दूसरी साइड भी हम एक घेर को रखेंगे। दोनों साइड घेर को इस तरीके से रख करके यहाँ पर हम इसको पकड़ करके सिलाई लगा देंगे और दूसरी साइड वाले को भी यहाँ से यहाँ तक हम एक साथ पकड़ लेंगे और इस पर भी सिलाई लगा लेंगे। ये जब हमारी सिलाई लग जाएगी तो इसको हम वापस से इस तरीके से खोलेंगे।
और खोलने के बाद फिर हम इसको इस, इस वाले पार्ट को हम उठा करके दूसरी साइड यहाँ पर ले आके रखेंगे और फिर हम साइड से फिटिंग की सिलाई लगा लेंगे। तो इस तरीके से हमारा घेर यानी कि हमारा फ्रॉक बन के रेडी हो जाएगा। तो देखिए मैंने इसमें भी सिलाई लगा ली है, इधर भी दोनों घेर को ज्वाइंट कर लिया है। उसके बाद मैंने साइड से सिलाई लगा ली है तो हमारा फ्रॉक इस तरीके से बन के रेडी हो गया है। तो पहले इसको सीधा कर लेती हूँ, सीधा करके आपको दिखाती हूँ। तो ये है हमारा प्यारा सा फ्रॉक, पूरी तरीके से बन के कंप्लीट है। अब इस फ्रॉक को बनाने के बाद अब बारी है नेकर बनाने की। तो फ्रॉक को पहले हम साइड में रखेंगे और अब हम नेकर बनाएंगे। तो नेकर बनाने के लिए मैंने कपड़ा लिया है। ये कपड़ा हमारा थोड़ा सा रिजेक्ट है, प्रिंट थोड़ा थोड़ा छूटा हुआ है, प्लीज़ आप इसको इग्नोर करें। ये कपड़े को मैंने फोर फोल्ड में लिया है और इस कपड़े को फोर फोल्ड में लेने के बाद अब हमें इस पर सबसे पहले निशान लगाना होगा। तो यहाँ पर हम एक इंच पहले नेफा का निशान लगाएंगे। पहले इसकी लंबाई देख लीजिए कि ग्यारह इंच लंबाई है और चौड़ाई इसकी है आठ इंच। तो यहाँ से पहले हम नेफा के लिए एक इंच निशान लगाएंगे जिसमें हमें लास्टिक लगाना होगा। फिर यहाँ से हम सात इंच पर निशान लगाएंगे जो कि हमारे आसन का निशान होगा। अब इस निशान को हम इस तरीके से हल्का सा आधे इंच की चौड़ाई में यहाँ से यहाँ तक हम मिला लेंगे और इसको हम कटिंग कर लेंगे। अगर आपको म्यानी लगा करके नेकर बनाना हो तो आप ये कटिंग बिल्कुल भी ना करें, आप कपड़े को सीधा ही रहने दें। तो हमने बगैर मियानी के इस नेकर को बनाया है, इसलिए मैंने इस तरीके से इसकी कटिंग कर ली है। अब इन दोनों पार्ट को अलग-अलग कर लेंगे और नीचे की साइड हम कपड़े को फोल्ड करके हम सिलाई लगा लेंगे पूरी लंबाई में। दोनों में सेम तरीके से सिलाई लगाएंगे और सिलाई लगाने के बाद फिर वापस से हम इसमें बिल्कुल सेंटर में निशान लगाएंगे। तो देखिए सोलह इंच इसकी चौड़ाई है तो हाफ आएगा आठ इंच। आठ इंच पर मैंने निशान लगा दिया है। थोड़ा सा फोल्ड कर लेंगे तो सिलाई में जाएगा तो एक इंच ऊपर हम चुनट बना लेंगे और दूसरे वाले पार्ट में भी सेम तरीके से निशान लगाएंगे आठ इंच पर। इसको भी नीचे से फोल्ड कर लेंगे तो एक इंच ऊपर हम इस तरीके से चुनट बना लेंगे। तो दोनों को पहले हम चुनट बना करके तैयार कर लेंगे। तो देखिए मैंने इसको तैयार कर लिया है, दोनों पार्ट को नीचे सिलाई कर ली है और ऊपर से मैंने चुनट बना लिया है। अब ये सिलाई करने के बाद फिर हम कपड़े को एक दूसरे के ऊपर इस तरीके से रख लेंगे और यहाँ से सिलाई लगा करके हम इसको बंद कर देंगे। ये सिलाई लगा के बंद करने के बाद फिर हम नेफे को फोल्ड करेंगे लास्टिक के साथ। तो उसके बाद फिर हम नेकर को इस तरीके से खोल लेंगे, यानी कि जब हम नेकर की सिलाई कर लेंगे तो ये अलग नहीं रहेगा, एक साथ ज्वाइंट रहेगा। तो ये सिलाई करने के बाद यहाँ तक सिलाई करेंगे तो इतना पार्ट हमारा खुला रहेगा, तो इसको हम बंद कर देंगे सिलाई करके।
तो इस तरीके से हमारा नेकर तैयार हो जाएगा। अब देखिए लास्टिक कौन सी यूज़ करना है, तो मैं हमेशा छोटे बच्चों के लिए यही लास्टिक यूज़ करती हूँ क्योंकि इससे कमर में कोई भी निशान नहीं आता। और इसकी लंबाई मैंने पंद्रह इंच ली है। अगर आपको चपटी वाली लास्टिक लगाना हो तो लगा सकती हैं, लेकिन वो बच्चों को दिक्कत करती है। तो इस तरीके से देखिए मैंने गोल वाली इलास्टिक को यहाँ से बांध लिया है और इसके अंदर डाल करके पूरी गोलाई में हम इस पर सिलाई लगा लेंगे। तो देखिए मैंने नेकर की सिलाई लगा करके पूरा कंप्लीट कर लिया है। पूरी तरीके से हमारा नेकर बन के तैयार है। हर जगह से मैंने सिलाई लगा ली, इलास्टिक की सिलाई लगा ली है। तो ये हमारा प्यारा सा बेबी फ्रॉक और नेकर दोनों बन करके तैयार है। बहुत ही प्यारा सा ये फ्रॉक बन के तैयार हुआ है। उम्मीद है कि यह बेबी फ्रॉक की वीडियो आपको ज़रूर पसंद आएगी। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। अगले वीडियो में फिर मिलेंगे किसी अच्छे टॉपिक के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।